Hello everyone, welcome to my channel आज का हमारा जो विडियो लेक्चर है वो कास करके महीलाओ के जो बहुत ही एहम जो उनकी बूड़ी का हिस्सा होता है उनके रिलेटेड है यानि कि गर्बास है तो गर्बास है में किसी को गाठे बन गई है जिसे हम फाइब्रोइट्स कहते हैं फाइब्रोइट्स का मतलब यह होता है कि गाठे बनना, गाठे हो जाना तो इसकी सबसे अच्छी कौन सी डवाई है किस तरीके से आप गर्बास है के गाठे को गला सकते है तो यहां पर आप देखिये कि तीन तरह के यहां पर गर्बा से के fibroids दिखाये गए है। यहां पर सबसे पहले है सब-mucosal fibroid, intramural fibroid and subserosal fibroid तो यहां पर आप देखिये यह जो fallopian tube है इसे target किया हुआ है तो यहां पर गांठे बन गई है। फेलोपियन ट्यूब के अपर साइड जिसे हम पेडू कहते हैं तो पेडू के अंदर भी गाठे बनना या फिर उसके बाहरी ओर तो ये जो गाठे बनती है इसे आप कौन सी दवाई से गला सकते हैं या फिर इसकी कारण जो डर्ड पेइन रहता है उससे आप केसे राहर पा सकते हैं लेकिन सबसे पहले यहां से हम जानेंगे कि इंट्रा मूरल फाइब्रोईड वो कहां पे होते हैं तो वो यूट्रोस की जो वाल होती है उसके अंदर वो डैवलप होते हैं तो आप यहां पे देखें यह जो यूट्रोस की वाल है उसके अंदर यह गांठे बनती हैं जिसे हम इंट्रा मूरल फाइब्रोईड कहना हैं सबसे रूरल फाइब्रोईड जो की यूट्रोस की बाहर की ओर इस तरीके से बनती है तो यहाँ पर दूसरी भी है सब्मियोकोजल फाइब्रोइट तो मिडल मसल लेयर तो यहाँ पर यह जो बीच की लेयर्स है वहाँ पर आप देखे इस तरीके से यह गांठे बनती है तो इसके causes क्या है किस कारण से यह जो गांठे है वो आपकी यूटरस में बनती है तो इसका सबसे पहला यह कारण है कि आपकी बोडी में hormonal imbalance हो गया है hormonal imbalance यानि कि महिलाओं में जो periods आते हैं वो irregular हो जाना hormones यानि कि जो FSH होते हैं follicular cells उसकी कमी हो जाना then किसी को यह genetically हो सकता है कि आपकी जो PD है उनके true genetically आपकी बोडी में जो genes transfer होते हैं उसके true भी आपको यूटरस में गांठे बन सकती है कोई इंसान है जो कि obese है यानि कि excessive उसका weight हो गया है overweight है तो उसके कारण भी आपकी यूटरस में गांठे बनेगी then PCOS यानि कि polycystic ovarian syndrome PCODB होता है और यहाँ पे है PCOS तो इसे condition में भी महिलाओ के जो ovaries होती है fallopian tubes होती है और जो uterus होता है वहाँ पे गांठे बनती है या फिर कोई महिला है तो वो आलकोहल ले रहे है आलकोहल के consumption से भी यह problem बनती है vitamin D की deficiency और खास करके यह जो problem है वो बहुत ही common रहता है stress तो stress का जो problem है वो महिलाओ में ज्यादा तर देखने को मिलता है तो stress के कारण भी आपकी body में इस तरीके से गांठे बन सकती है तो आगे हम देखेंगे किसका इलाज क्या है किसे इसे ठीक कर सकते है तो fibroids की जो सबसे पहली medicine है उसमें है combi flame यानि कि अगर आपको वहां पे pain हो रहा है, surgeon हो गई है तो उसके लिए आप combi flame ले सकते हैं जिसमें होता है ibuprofen और paracetamol तो ये आपकी body में quick heal करेगी आपकी body में analgesic anti-inflammatory properties देगी तो उसके कारण आपकी body में जो pain हो रहा है उसे आपको रहत मिलती है तो इसका जो dose है वो कितना लेना है एक tablet दिन में तीन बार आपको लेनी है तो इस तरह ये किसे इसका fixed dose रहता है दूसरी जो medicine है वो है motrin तो motrin की यहाँ पर आप देख सकते हैं dual action है इसकी जो tablet है वो बहुत ही खास है यहाँ पर देखिए M plus T तो motrin और tylenol इसके combination में M, T बनाया गया है यहाँ पर दो colors भी है इस तरह के से रहते हैं motrin और tylenol तो specially इसमें जो medicine है वो यह है carboprofen और acetaminophen तो यह जो tablet है वो आपको dual action देगी जिसे कि आपकी body में pain हो रहा है कुछ इसे chemical release होते है जिसके करण आपको pain हो रहा है तो यह जो tylenol है वो क्या करेगी आपकी body में जाके इसे chemical को block करेगी कि जो आपको pain करने के लिए responsible है और motrin की हम बात करें तो motrin का का काम यह है कि जो chemicals होते हैं pain के जो targeting cell होते है उसके साथ वो bind हो जाते है इस तरीके से इसकी dual action रहती है यह जो medicine है वो आपको दिन में एक बार लेनी है नाव वीडियो के बीच में मैं आपको बताना चाहती हूँ हमारी book है जिसका नाम है disease and treatment तो आप यहाँ वे इस वीडियो में देख सकते हैं इस तरीके से हमारी पूरी color printed book है इस book में सभी तरीके से जो disease है उसके बारे में सिखाया गया है बहुत अच्छी information दी गई है तो total 125 आपको इसमें disease मिल जाती है इसके साथ ही आपको कुछ इसी treatment मिलती है जैसे कि alopathic, homeopathic, iuridic तो बहुत अच्छी जानकारी दी गई है इसमें इस book को purchase करने के लिए इस whatsapp number के true हमें आप contact कर सकते हैं आगे देखते हैं कि homeopathic medicine में इसका क्या इलाज है तो विजल के WL48 नमबर यह नमबर आपको याद रखना है 48 तो fibroid uterus के लिए बनाये गए हैं तो इसका काम यह है कि आपको जो भी pain होगा तो pain को relief करने में या आपकी मदद करता है यानि कि किसी को pelvic floor में अगर गांथे बन गई हैं uterus के upper bug में या फिर lower area में तो उस condition में ये pain को relief करता है इसमें कुछ ऐसे active ingredients है जो की जो गांथे होटी है उसके just tissues है जो cell है जो की hard हो गए है तो उसको soft करने में भी help करता है जिसके करने आपको pain नहीं होगा और जो महिलाओं में जो problem रहती है पानी की उसे भी ये जो drops है वो ठीक करता है stop कर देता है तो इस तरीके से विजल के wl 48 number काम करते हैं लेकिन आपको इसे लेना कैसे हैं कितना आप dose लेंगे तो आपको एक glass पानी ले लेना है उस glass में आदे glass तक आपको पानी भरना है और इसके 8 से dust drop लेने हैं और इसके अंदर डाल के आपको ये जो दवावाला पानी है वो mix करके आपको पी जाना है तो एसे दवावाले पानी को आप दिन में 3 बार consume कीजिए और 3-6 मन तक ये जो therapy है वो आप continue रख सकते हैं आगे हम बढ़ेंगे और जानेंगे कि मेरी एक channel है जिसका नाम है सहर्टॉक तो उस channel को भी आप सर्वर से subscribe करें इस channel भी आपको बहुत अच्छी जानकारी दी गई है और आपको medicine course जो है वो free मिलता है यहाँ पे हैं दूसरी जो की methylcobalamin macobrook plus यह जो capsule है वो यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे bloods है तो blood को आपकी body में increase करेगी वैसे तो fibroid जो है वो completely thick नहीं हो सकता है लेकिन आपको fibroids में जो pain हो रहा है जो bleeding हो रही है कभी कबाद तो उसको रोकने के लिए और आपकी body में proper blood supply हो उसके लिए आपको B12 के supplements लेने चाहिए तो इसमें अच्छे supplements है methylcobalamin, alpha-lipoic acid, vitamin B6 and folic acid तो इसकी combination जो capsule है macobrook capsule उसके कारण आपकी body में blood supply अच्छा होगा HB यानि की hemoglobin अच्छा बनेगा तो आपकी body maintain रहेगे Now यहाँ पे हैं हमारे पास Ayurvedic Medicine में fibroid kit तो fibroid kit में आप यहाँ पे देख सकते हैं 4 तरग की यानि की चार तरग की यहाँ पे capsule है AZ, EV, Alpha Heal, Fibro Heal and Cystoa Neal तो यह जो चारो kit में डी गई हैं इसे लेना कैसे हैं तो herbal supplement जो है वो आपको यहाँ पे सबसे पहले देखे Alpha Heal तो इसकी जो doses रहती है वो दिन में 3 बार यानि की एक capsule आपको टीन टाइम लेनी है AZ, EV, तो इसका भी dose सेम तरी किसे रहेगा दिन में 3 बार एक capsule Fibro Heal, उसका भी dose सेम है दिन में 3 बार एक capsule Cystoa Neal, उसका जो dose है वो आपको दिन में 2 बार लेना है यानि की पहले हम लेंगे सुबा दिन लेंगे रात को यानि की morning में and night में लेंगे तो यह जो kit है पूरी उसमें कुछ इसी medicines है, कुछ इसी supplements है जो आपको internal bleeding होती है Fibro Heal में उसको reduce करने में help करती है और Fibro Heal की जो गाटे होती है उसकी size को कम करने में help करेगी यानि की जो size है उसे ज्यादा increase नहीं होने देगी और आपको जो pain and pressure आ रहा है उससे भी आपको help मिलता है तो यह जो kit है उसके according हम लेंगे alpha heel एक tablet उसके साथ साथ AZEV एक tablet Fibro Heal एक tablet and systorenil एक tablet तो यह one time की यानि की सुबा की therapy हो गई इस तरीके से आपको यह जो medicine है वो आपको लेनी है और किसी जो healthcare provider है वो आपको इस तरीके से suggest कर सकते है तो अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा तो आपको यह वीडियो भी अच्छा लगेगा इसी वीडियो में भी आपके लिए बहुत अच्छी जानकारी दी गई है तो इस वीडियो को भी जरूर से देखें और अभी मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें एसे ही नए नए वीडियो और नई नई जानकारीों के लिए और बेल आइकोन को टौन करना ना भूले